Hello friends, आज मैं आपको 2013 की एक real life story for best way back home ये movie explain करने वाला हूँ इस movie में एक mother एक अलग country में arrest हो जाती है इसे जो crime क्या होता है ये जाने अन जाने में इससे हो जाता है अब ये family क्या करेंगे? अब हम इस movie में देखेंगे तो चलिए ये शुरू करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और यून हमें पैरिस एरपोर्ट पर दीखती है एरपोर्ट की जो एथरिटी होती है इसको इस पे शक हो जाता है और ये यहाँ arrest हो जाती है अब इसकी backstory हम देखेंगे हमें हमारे दो man character दीखते है यून और जॉंग यून वाइफ है और जॉंग उसका husband है ये दोनों एक car repairing shop चलाते है यून भी आज गाड़ी को कुछ साफ कर रही होती है तो भी एक spider उसे दिखता है उसका husband उसे बुलाता है तो इस spider मर जाता है आज उसके husband के बहुत सारे friends आने वाले होते है ये कहती है कि मैंने आज spider को मार दिया है ये अब शुगोंने आज उन्हें आने से मना कर दो husband कहता है कि इसा कुछ भी नहीं होता मेरे जो friends है ये मेरे family की तरह है ये कभी भी आजा सकते है कोई हमें problem नहीं आएगा ये इनकी conversation चल रही होती है तो भी मुन्दो आ जाता है मुन्दो वही friends में से एक है जो इनसे मिलने आले वाला था मुन्दो बहुत दिनों से गार था वो कहा था क्या कर रहा था किसी को कुछ भी पता नहीं है रात में जब ये डिनर कर रहे होते है तो और दो friend आते है इन friends में से एक business man होता है एक computer की shop चलाता है और एक मुन्दो होता है एक दुसरे से अपना हाल चाल पुछते है मुन्दो को पुछने पर कि वो क्या करता है एक story make up कर देता है इसने sona find किया है और पिछले तीन सानों से वो यही था जो business friend होता है उसे जब पुछा जाता है तो कहता है यौन और जॉंग इन दोनों नों मझे बहुत help के हैं मेरे business को लेकर इन्हीं मैज़े से मैं stand हो चुका हूँ और तीसरा जो friend है computer center चलाता है इस रात इन सब friend की reunion हो जाती है नेक्स दिन जैसे एक family के morning routine होती है वैसे इनकी routine चलती है यौन अपने बेटी के health बनाती है और आप वो school जाने वाले होती है जब जॉंग और डॉटर ये दोनों घर से बाहर चले जाते है और यौन अकेली होती है तब ही business man friend वहाता है ये यौन से खाना मांगता है और कहता है कि बहुत दिन हो चुके है मैं तुम्हारे हाथ का खाना है नहीं खाया था इसलिए मुझे याद आ गई और मैं आ गया यौन भी उससे जादा कुछ नहीं पुछती है रात में पुलिस को इसी business man friend की body मिलती है इसने suicide कर ली होती है इस पर बहुत जादा debt हो जाती है और ये सहन नहीं कर पाता इसके बाद जौन और यौन को बैंक में बुला जाता है बैंक वाले उससे कहते हैं कि तुम पर 200,000 डॉलर्स का लोन है एक्चुल में जो business man friend था इसने loan लिया था जोंग ने इसके लिए sign की थी पर जोंग ने सिर्फ 50,000 डॉलर्स के लिए ये sign दी थी इसे पता ही नहीं था कि 200,000 डॉलर्स है अब ये दोनों बहुत जादा trouble में आ जाते हैं जिस house में हो रहते थे इस house को उने sell करना पड़ता है अभी भी loan बहुत है तो एक छोटे से घर में जाकर rent पे उन्हें रहना पड़ता है इनकी financial situation बहुत ही खरा होती है तो इनके friend मुंदो के पास वाते है इसने कहा था इसे goldmine मिली है तो इसके पास पैसे होंगे ऐसा होने लगता है जब इन मुंदो के पास आता है तो मुंदो कहता है कि उन्हें बहुत सारे पैसे दे सकता है 4000 डॉलर सिर्फ 3 दिनों के काम के लिए यह हो उन्हें deal दे रहा होता है यह काम जब उन्हें समझाता है तो यह होता है कि एरपोर्ट पर जाना है और अपने लगेज में बहुत सारा सामार रगना है उन्हें कहता है कि एक स्टोन से जो तुम्हें इंपोर्ट करके लाने है बस तीन दिनों में तुम वापस आ जाओगे और 4000 डॉलर्स तुम्हारे हो जाएंगे यून को यह बहुत ही suspicious लगता है जाओग कहता है कि इस पर सोचकर में तुम्हें बताऊंगा जब रात होती है तो मुंदों से जाओग बात कर रहा होता है यून से कह रहे होती है कि एक काम तुम्हें नहीं करना चाहिए पर जाओग उसकी मानने नहीं वाला होता बहुत जादा लोन उस पर होता है और एक ऐसे pay करेगा यह बहुत बड़ा problem होता है जब यह बात कर रहे होते हैं तब जाओग को पता चलता है कि इस काम के लिए सिर्फ ladies लगने वाली है जो आँ यह काम नहीं कर सकता तो यह बहुत जादा disappointed हो जाता है अब जिस नए घर में वो पहुच चुके है तो इसकी जो landlord है यह उन्हें अब डाट रही होती है बहुत दिनों से इन्होंने रेंड भी नहीं दिया होता अब दो-तिन दिन गुजर जाते है जो आँ घर पर ही नहीं आता कंटिनूसले वो काम कर रहाता है यानि कि बहुत सारे पैसे वो ला सके डॉक्टर यून से पुछती है कि फादर का है पर इसके पास जादा कुछ आंसरस नहीं होते अब यून को महसूस होता है कितनी बड़ी प्रॉलम उन्हें आ चुकी है फिर वो मुंदो को कॉल लगाती है वो कहती है कि इस काम के लिए मैं रेडी हूँ अपने बेडी को वो बाजार में लेकर जाती है घर आते वक एक टॉय के शॉप में डॉटर रुखती है इसे एक बड़ी सी डॉल चाहिए होती है पर यून के पास इतने पैसे नहीं होते तो एक छोटी सी डॉल उसे ले लेती है डॉटर को कोल लग रहा होता है तो अपने कंदे पर यून उसे बिठा लेती है उसे कहती कि थोड़ी दिन तक मैं यहाँ से बाहर जाने वाल हूँ तुम्हें अच्छे से रहना है सब इंस्ट्रक्शन उसे देगर वो चली जाती है जॉंग जब घर पर आता है उसे फ्रीज के उपर नोट मिलती है यह थोड़ी दिनों के लिए बाहर जा रही हूँ यून ने अपनी डॉर्डर को उसके एंड के यहाँ छोड़ा हूँ होता है मूवी के फर्स में हमने देखा था कि यून एरपोर्ट पर पकड़ी जा चुकी है अब यही वो सीन है और उसका लगेज पकड़ा जाता है जब यह चेक किया जाता है तो उसमें बहुत सारी कोकेन होती है 150 मिलियन यूरोस की यह कोकेन होती है मूवी ने उसे बताया था कि आगर वो पकड़ी गई तो कस्टम वालों को पैसे दे देना पर यह यहां काम नहीं करता यह उसने जुट बोला था उसे अब जेल में डाल दिया जाता है मुन्डों की जो गट्रिंड होती है यह भी पकड़ी जाती है इसे भी जेल में डाल दिया जाता है अब जौंक को इस सब incident के बारे में पता चल चुका है यह पुलिस के पास आता है उन्हें कहता है कि उसे पता ही नहीं था उसे लगा था कि यह स्टोन से अगर उसे पता होता कि यह कोकेन है तो यह कभी भी नहीं करती पुलिस कहती है कि हमें सिर्फ मुंदों को पकड़ना है अगर वो पकड़ा गया और उसने टेस्टिमोनी दे दी, तुमारी वाइफ फ्री हो जाएगी, कोई प्रावलम ने आएगा जादे जादे वो जाओंग को अपनी पी करने के लिए बोलते है इस पर भी पुलिस को शक होता है, ये भी अपनी वाइफ को एक काम करवा सकता है इसलिए इसको भी पी सैंपल और हैर सैंपल देना पड़ता है डॉटर अपनी मदर उसे देखने रही, तो उसे बहुत ही परिशान करती है जोंग उस पर चिर जाता है, उसे बहुत बुरा लगता है मुंदू की जी गर्फरंट जो पकड़ी जा चुकी होती है, वो as a suspicions पकड़ी जा चुकी होती है इसके पास कोकेन नहीं होता, तो जो छोड़ दिया जाता है Korean Embassy से आई हुई एक लेड़ी वा होती है यून उसे पूछती है कि ये क्या हो रहा है उसे अपने husband को call करना है, ये भी उसे बताती है ये बहुत strict होती है, और कहती है ये French Embassy के काम करती हो तुम जब prison में पहुँचा होगी, तब later लिखना जो अग पुलिस के पास आया हुआ होता है और Korean Embassy को ये सब inform किया जाता है पुलिस officerों से खेता है, थोड़े दिनों बाद तुम Embassy को call करना ये जो सब matter है, इसे वो देख लेंगे अब हमें Korean Embassy का office दिखाय जाता है ये जो सब matter हुआ है, एक boss को एक employee समझा रहा होता है boss उसे खेता है कि ये जो सब हुआ है, ये हमारी लिए disgrace है इस पर वो जादा ध्यान नहीं देने वाले होते ये जो employee होता है, इसका नाम Dayun होता है अब हमें दिखता है कि Dayun Paris में आ चुका है और Yun से वो मिलता है, उसे कुछ paper sign करने के लिए बोलता है tooth brush वगरा कुछ सामन उसे दे कर जाता है Yun कहती है कि मुझे मेरे husband से बात करनी है Yun कहता है कि French law बहुत ही कड़क है तुम में husband से बात नहीं कर पाऊगी जब तुम prison में जाओगी, तभी तुम later लिख पाऊगी ये बहुत यीडगड़ा रहे होती है तो prison guard को इस पर दया आ जाती है इसे call करने के लिए वो permission दे देता है जब ए call लगाती है, तो John busy होता है जो करजा उसे लिए होता है ये उसे चुकता करना पढ़ रहा है तो इसके calls उसे आने लग जाते है लास्ट चांस में यून को call लग जाता है वो जॉंग से पुछती है कि इतना time क्यों लगा दिया जॉंग कहता है कि एसे तुम कैसे चली गई थी क्या हुआ था ये सब उसे बुछता है यून को अपनी डॉर्टर से बात करना आता है इंकी बीटी कार में होती है और ये रस्ते के एक साइट पर होता है ये भागते भागते वाह जाता है पर यून का time खतम हो जाता है वो अपने डॉटरे से बात नहीं कर पाती है नेज़ दिन मुंदो की girlfriend कोरिया में आ जाती है वो पुलिस टेशन में होती है तो जौंग भी वहाता है उससे बुछता है कि तुम कैसे आगे और कैसे यून वहाँ है वो बहुत ही उस पर चिट गयाता है पुलिस ओफिसर कहता है कि investigation चल रही है तुम इसमें ज़्यादा interfere मत करो यून ज़्यादा ही आवाज उठाता है तो वो कहता है कि तुमने एक गुनेगार से शादी की थी इसमें हमारा कोई दोश नहीं है तुम किसी को भी blame नहीं कर सकते है उसे वहाँ से जाने के लिए बोलता है तो मुन्दो की girlfriend भी आती है मुन्दो की girlfriend उसे कहती है तैवान नाम का एक आदमी था यह मुन्दो का बहुत अच्छा friend था अगर तुम इसे ढून लो मुन्दो को भी तुम ढून सकते हो अब थोड़े दिन हो जाते है तो John Korean embassy को call लगता है यहाँ पर देयों उसे बात कर रहाता है देयों इसे कहता है कि यह जो crime हुआ है इसकी hearing होने में चार मंद लगेंगे योंग उसे भुचता है कि तब तक के लिए मैं क्या कर सकता हो देयोंग से कहता है कि अच्छा सा एक lawyer ढूंड लो इसके लिए भी बहुत सारे पैसे अब योंग को लगेंगे देयोंग अपने officer के पास आता है वो कहता है कि अगर हमने petition sign की अगर आपने France के embassy से directly बात की तो हम यह जो period है यानि कि 4 month यह घटा सकते है directly हम trial में जा सकते है बहुत जादा फायदा इसे हो सकता है यह जो officer है इसको इसमें involve नहीं होना इसलिए इसको यह मना कर देता है वो अग जब घर पर आता है तो उसका पुरा सावन रस्ते पर होता है यह rain पे नहीं कर पा रहा इसलिए यह होता है इसे कहती है कि comfortable है इसके लिए worry करने के कोई भी ज़रूत नहीं है यून prison में होती है तब एक guard आती है उसे कहती है कि तुमारा transfer हो रहा है यून को इसकी भाशा समझ में नहीं आती पर यहाँ से उसे जाना है यह उसे पता होता है उसे पुछती है क्या मैं Korea जा रही हूँ Korea के prison में रहूंगी पर यह वहाँ नहीं जा रही होती इसे flight से ले जाया जाता है और island में एक jail होती है वहाँ उसे transfer कर दिया जाता है यह jail बहुत ही strict होती है यहाँ की guards जोती है यह बहुत ही जालिम होती है यून को इनकी भाष्य समझ में आती तो communication का बहुत जादा problem इसे होता है जब रात होती है तो उसके पास guards आती है इसे कुछ गोलिया देती है इसे लेनी होती है पर यह ले नहीं रही होती है इसे फिर यह मारते है और जबर्दस्ती यह उसे लेनी पड़ती है नेक्स सिन में हम दिखता है कि जो यूंग है यह मूंदो के ओफिस में आ चुका है अगर वो मूंदो को ढून लेगा तो यून की सजा कम हो सकती है उसे सजा भी नहीं हो सकती ओफिस में जब वो आता है तब और कुछ गुंडे वहाँ आये हुए होते है इने लगता है कि मूंदो को फ्रेंड है तो इसे बहुत मारते है यूंग को फिर वो अपने बॉस के पास लेकर आते है जो सब सिचेशन होई है यूंग उन्हें समझाता है बॉस को बहुत ही पुरा लगता है कि ये भी उनके जैसा ही है ये जो गैंग्स्टर बहुत है इसके भी पैसे लेकर मुंदो भाग चुका था जोंग उसे कहता है कि मुंदो को तुम्हें भी ढूड़ना है और मुझे भी ढूड़ना है हम दोना एक साथ काम कर सकते हैं पर यह गैंग्सर उसके इंसल्ट करकर उसे घर वेज देता है जॉंग पर बहुत सारा लोन अभी है तो उसे बहुत ज़ादा काम करना पड़ता है उसके डॉटर का खयाल अच्छे से नहीं रख पाएगा तो डॉटर की जो एंड होती है वह अच्छोड कर उसे चला जाता है योन को जेल में बहुत ही तकलिफ होती है यह जो खाना खारी होती है यह दूसरी इनमेत इसका खाना सब छीन लेती है रात में फ्लोर पर जो बेड क्रम्स पड़े हुए होती है ये खाकर वो सो जाती है जो हम मुंदो के ओफिस में गया था बहुत सारी रिसिप्ट वहाँ से उसने लाई है एक एक रिसिप्ट को वो कॉल करता है उसे कुछ ना कुछ तो इविडेंस चाही होता है उसे कुछ ना कुछ तो पता चाही होता है कि मुंदो कहा है ये बहुत सारी जगा कॉल लगाता है और तैवांग और मुंदो इन दोनों का पता डूनता है एक वोच की शॉप में एक कॉल लगती है मुंदो जहा है ये इने पता है जॉंग फिर इस शॉप में जाता ए शॉप में जाने के बात मुंदो के नाम के जो घड़िया होती है यह उससी दिखाई जाती है इस शॉप के बीछे मुंदो का सब operation चलता है और मुंदो के मिलने का यह keyword होता है जौंग को इन वाचेस में से एक वाच चूस करना पड़ेगा और जो दुकान दारे इसे पता चल जाएगा कि क्या काम मुंदों के पास इसका है जौंग को ये समझ में ने आता तो वह वहाँ से चला जाता है पुलिसेस पर बिल्यू नहीं करती जो इंस्पेक्टर होता है वो कहता है कि ये सब तुम कहानियां मना रहे हो इसे अंडरग्राउंड ओपरेशन स्वेगरा ऐसा कुछ भी नहीं होता अपने कलिक को ये सब बता जाए और ये दोनों हस्ते है बातो बातो में तैवांग का नाम भी जोंग ने बता होता है ये पुलिस ओफिसर अपने कलिक को ये बताता है कलिक को कलिक होता है वो खेता है कि ये most wanted है इनकी list पर तैवांग होता है जब जोंग इस शौप के बाहर होता है तो तैवांग उसे देखता है यह इसके पास से ही जाता है इसके पीछे भागता है पर यह कुछ ढोणने पाता नेकसीन में यून की जेला में दिखाई कही है इस जेल में एक अमेरिकन होती है यह यून की सेल में होती है जो दूसरे कही दिए होते है इससे इसकी ज़्यादा कुछ जम दिनी इन दोनों में बहुत बड़ी लड़ा हो जाती है इसमें यून को भी बहुत मारते है यह जो अमेरिकन है फिर अपने सेल में रो रही होती है यह अमेरिकन जब मार खा रही थी तो उसका एक कीचन नीचे गिर गया था। इसमें यह अमेरिकन और उसकी मदर का फोटो था, फिर यह कीच्ण उसे दे दिये, उसे कहती है कि मैं भी मदर हूँ, मुझे पता है कि तुम कैसे महसुस कर रही हो, पर तुम्हें रोना नहीं है, अजो तुम्हारी मदर को पता जला कि तुम रो रही हो, तो उ उसा बहुत ही बुरा लगेगा, यह अमेरिकान फिर इसे हग करती है, और यहां रोने लग जाती है, यह अच्छी बेस्ट फ्रेंड अब यहां से हो जाती है, जॉंग जोता है, तैवां की साथ जो इंसिडेंट हुआ है, यह सब वो गैंस्टर को बता देता है, गैंस्टर बह मिल जाते है, अब जो लेटर में का अड्रेस है, यह अलग है, यह अंग जो होता है, यह कॉम्पेटर सेंटर चलाने वाला जो फ्रेंड है, इसकी कॉम्पेटर सेंटर में आप रह रह रहा होता है, अपने फ्रेंड को कहता है, यह जो लोगेशन है, प्लीज इसका पता करो, जॉंग फिर यह लेटर पड़ता है इस लेटर में यूंग कहती है कि मैं पैरिस में थी वो बहुत ही कोल्ड था पर अब मैं ट्रॉपिकल आईलर्ड में आ चुकी हूँ यहाँ बहुत ही गर्मी होती है मेरे पास जाधा पैसे नहीं है कि मैं तुम्हें लेटर्स लिख सको थोड़े से पैसो की मुझे जरूरत है मुझे पता है कि तुम्हारे फाइनाशल सिजुएशन बहुत ही खराब हो सकती है और फिर भी उसे हेल्प अप चाहिए होती है अपने बेटी का फोटो हमागवाती है यौंग फिर यौन को जो सब चीजे चाहिए होती है यह सब इखटा करता है एक्सप्रेस शिपिंग के ओफिस में हो जाता है वहागे जो लेडी होती है वो उसे कहती है कि यह शिप करने में 20 days लग जाएंगे यह बहुत ही ज़ादा टाइम है यहाँ चली जाते है तैवं को बहुत ही मारने लग जाते है तक यह पुलीस वह आती है पुलीस तैवं को ले लेती है और उसे पुश्ताच गरने लग जाती है यौं भिव होता है तो उसे देख करो सप्राइश टो दे गैंस्टर यौं से बात करता है उसे कहता है कि तुम जो आप लड़ाई लड़ रहे हो इसमें पर्सिस्टन होना बहुत ही ज़ाद ही इंपोर्टन्ट है कभी भी हार मत मानना ये कहिकर वो चला जाता है यॉंग फिर Korean Embassy को कॉल लगाता है उन्हें कहता है कि money transfer मुझे करना है अगर आपके through में करूँगा तो ये बहुत ही fast हो जाएगा यहाँ पर देयांग उसे कुछ अच्छे से answer नहीं करता वो कहता है कि क्या हमें यही काम है तुमारी wife एक felon है एक disgrace है इस country के लिए हम इसे जाधा कुछ मदद नहीं कर सकते यून के hearing होने वाली है या नहीं इसके पहले उसका interview होता है कुछ नए evidence अकर होंगे तो उसकी defendant जच को बताती है यून यहाँ कुछे बोलने बाती है क्योंकि इसे french भी नहीं आ थी और english भी उसे अच्छे नहीं आ थी अब इसकी जो hearing है और चार मेने के लिए पॉस्पन हो जाती है यह बाहर आकर अपने attorney से कहती है कि कितना time लग सकता है अपनी तुटक भाषा में ही इससे सब कुछ बोल रही होती है वो कहती है कि तुम्हारा drugs का कैसे दो साल तक लग सकते है सिर्फ तुम्हारा trial स्टार्ट होने में यह बहुत इडिसे पॉइंटर होती है अब जो पुलिस है इसने मूंदो को ढून लिया है जौंग भाता है उससे जबब पढ़ता है तो कहता है तुम ऐसा कैसे कर सकते हो पुलिस जौंग को समझाती है कि तुम्हारे लिए important है अगर इसने सही से गवाई देती कि यौंग को पता ही नहीं था कि उस bag में क्या था तो यौंग छूट सकती है यौंग भी फिर उसे पैर से समझाता है जौंग का लेटर यौंग को मिलता है इसमें इसकी बीटी की फोटो थी है ये देखकर और रोन ले रचाती है जौंग कहता है कि हम दोनों ठीक है हमारे बारे में तुम कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है तुम सिर्फ अपना खयाल रखना जो सब हुआ है ये मेरा ही फॉल्ट है इसके लिए मैं बहुत ही गिल्टी महसुस करता हूँ हम गिव अप नहीं करने वाले हम होप रखेंगे कि तुम जल से जल यहां से भार आ जाओगी अब इंगे जो डॉटर है ये ज़रा बड़ी होने लग गई है तो यूंग अपने लेटर में लिखती है उसकी फोटो मुझे भेज़ दो अगर मैं उसके बड़ी के लिए वापस नहीं आ सके तो उसे पाक में लेकर जाना वो अपने बेटी को लिखती है ये बहुत सारी पढ़ाई करना और फादर को जादो तकलिफ मत देना अब यूंग जो है अब प्रिजर में अच्छे से गुल मिल चुकी है उसकी अब फ्रेंड भी बन चुकी है तो अब इसे जादा कुछ प्रॉलम नहीं आ रहा है यूंग को जज़ के सामने प्रॉलम आता है क्योंकि वहाँ टांसलेटर ही नहीं होता यूंग फिर को प्रॉलम वह लेटर में लिखती है पहले हमारा बजट इतना कम है आगर तुमारे वाइफ पर हमने खरचा कर दिया तो लोग हमें क्या कहेंगे हम एक drug trafficking करने वाली पर इतना जाता पैसा खर्च नहीं कर सकते ये घटिया answer देखकर और call cut कर देता है नेक सीन में हमें दिखता है कि मुंदो की hearing चल रही होती है मुंदो जोता है अपने crime के लिए confess कर लेता है और ये भी बता देता है कि यून की इसमें कुछ भी गलती नहीं थी जोंग courtroom में पुछता है कि अब क्या process होगी वहाँ का lawyer उसे कहता है कि जो भी transcript इस courtroom की है वो अब हम Korean embassy को send करेंगे या French की embassy को translate करकर send करेंगे और इसके बाद यून का जो trial है वो start हो जाएगा वो जल से जल वहाँ से बाहर आ सकेगी यून के लिए translator मिलने ही पा रहा तो जोंग अपने friend को लगा कर internet पर message भेजता है अगर कोई Korean फ्रांस में रहे रहा होगा तो उसे ही message मिल सकता है यह जो अब transcript है जो Korean embassy को और French embassy को भेजने है इसका काम start हो जाता है इसमें दो मेने लग जाते है इसमें जोंग कॉल करता रहता है पर देयांग जोता है इसे बहुत ही घटी आंसर देता है Korean embassy में एक बड़ा officer आने वाला होता है इस दिन उनके office में बहुत ज़्यादा strictly सब लोग काम कर रहे होते है इस office में जो मैस होती है ये देयून देखता है देयूंग सब को कहता है कि officer आएगा और हम अगर ऐसे दिखेंगे ये हमारी reputation के लिए अच्छा नहीं होगा ये सब उन्हें साफ करने के लिए बोलता है ये साफ करते करते जो translation था जो ने भेजना था इसके file नीचे गिर जाती है hearing होती है जो Korean embassy है उसने paper work sending नहीं किया है तो फिर से चार मेने के लिए उसका trial postpone हो जाता है ये समझ में नहीं पाती ये हो क्या रहा है जो ने अपने बेटी को उसके end के हाँ छोड़ा हो होता है पर वो थोड़ा सा गिर जाती हो हड़ा जाती है जोंग फिर अपने बेटी को उसे रखने वाला होता है जोंग के बेटी का बढड़ा आ जाता है उसे पाक में ले जाता है इस दिन उसे ज़्यादा कुछों तकलिफ नहीं देती यूण को जेल की गारी में से ले जा रहा होता है तब ये गाड़ी रूख जाती है जेल के एक गार्ड होती है जो इसे जबरदस्ती करकर इसे इंटिमेंट होना चाती है यून बहुत ही चिल्ला थी है वहाँ से गाड़ी जा रहे होती है तब ही ये लोग रूख जाते है और क्या आवाज आ रही है यह देखने लग जाते है यूंग बहुती डर गई होती है तो यह भागने लग जाते है यह भागते भागते सी के पास आ जाते है यह केरिबियन सी होता है जॉंग जो होता है यह अपना सामान देख रहा होता है अपने पुराने यादे वो फिल से जीरा होता है इसमें उसे केरिवियन सी का एक पॉम्प्रेट दिखता है यून और जॉंग ने डिसाइड किया था कि वो अपनी 10th anniversary पर इस island पर आएंगे केरिवियन उन्हें देखना था अब मैं दिखता है कि जॉंग और उसकी बेटी अच्छे से अपने रूटिन में घुल मिल चुके है यून की बेटी को यून की अब जादे याद नहीं आती यून भागने वाली थी इसलिए उसे काल कोठ्री में डाल दिया जाता है अब यून का ट्रायल शुरू हने वाला है तो उसे city में लाया जाता है वो city में ही एक रूम पे रहने वाली होती है जून को पता चलता है कि पेपर वर्क फ्रांस में गई ही नहीं है इसलिए Korean Embassy के आगे वो cardboard लेकर खड़ा हो जाता है वो ट्राय करता है कि कोई उसे notice कर ले पर ये कोई notice नहीं कर पाता जून को जो internet याफ़े वाला friend होता है ये सब वो internet पर डाल देते है इससे Korean Embassy पर प्रेशर बढ़ जाता है देयोंग और उसका जो boss होता है इन पर भी प्रेशर आ जाता है इन्हें फिर inquiry करने के लिए France जाना पड़ता है ये यून से मिलने आते है ये से सहारा देने के वज़ा उसे कहते है कि तुम positive thinking करो तो ये बहुत सारे साल यहां रुकना पड़ सकता है तो तुम meditation करो इस room में तुम यही कर सकती हो बहुत ये लावरवा उसे आंसर देते है और थोड़े पैसे देकर वहां सी चले जाते है यून ये पैसे फिर से उने parcel कर देते है यून जब सुनती है कि बहुत सारे साल उसे यहां रहना पड़ेगा 10 साल इसे रहना पड़ सकता है तो ये बहुत धिस्टब हो जाती है ज़ज जहा होता है उसे हो मिलने जाती है पर guards उसे रोक लेते है यून बहुत ही अकेला मैसूस करती है यून की जो जेल में फ्रेंड थी वो जेल के बाहर वो आती है उसे दूर से आवाज देती है उसे पुछती है कि वो कैसी है उसकी फ्रेंड भी उसे आवाज देती है कि वो ठीक है यून के बारे में वो पुछती है फिर यह सी के पास आ जाती है अपने लेटर में लिखती है कि हम 10th anniversary पर यहां आने वाले थे मैं यह विश्च करती थी मैं कितनी गलत थी मुझे लगता है कि मैं एक बुरे सपने में हूँ तुम दोनों यानि कि जॉंग और इसकी बेटी यह बहुत ही सफर कर रहे है यह मैं सहन नहीं कर सकती अपने आपका तुम खयाल रखना यह स्लेटर में लिखती है यानि कि इसके बाद वो सुसाइट करने का अटेंट करती है इसे होस्पिटर में ले जाया जाता है यॉंग कोरियन एमबसी में आता है यहाँ प्रेस रिलिस चल रहे हुती है यॉंग यहाँ बहुत जादा तमाशा खड़ा कर लेता है इनसे पूछ रहाता है इनसे आटलिस बता दो यह यॉन केसी है जब यह बहार आता है तो एक रिपोर्टर उससे मिलता है वो कहता है यॉंचे तुमारी वाइफ पर स्टोरी करनी है हम उसे मिलने के लिए फ्रांस जाने वाले है क्या तुम हमारे साथ आओगे जॉंग को बहुत ही अच्छा लगता है जॉंग फ्रांस आ जाता है और यॉन से मिलता है यह एक दूसरे को हग करते है जॉंग अपने बेटी की वीडियो से दिखाता है यब जॉंग ने इससे मिल लिया है तो अब इससे फिर से घर जाना पड़ेगा इन्हें एक दूसरे को छोड़ने में बहुत यह तकलिफ होती है पर इन्हें अब जाना पड़ता है जो सब रिपोर्टर है और जॉंग यह सब कोरियन एंबसी आ जाते है उनसे सवाल पूचने लव जाते है उन्हें ट्रांस्रेटर के बारे में पूचते है जो बॉस होता है केता है यह हमारे जो money और resources है इसमें उन्हें बहुत try किया था पर हमें फ्रांस में कोई भी नहीं मिला रिपोर्टर कहते है कि वह एक कोरियन थी यहां में इंटरनेट पर मिली है पर तुमने कुछ दखर ही नहीं ली थी यह उन्हें बहुत जादा ब्लेम कर रहे होते है यह फिर इन्हें पेपर्स के बारे में पुछते है यह फिर इन्हें पर चपक जाता है उसे मानने के खोशिश करता है यह सिचुएशन जड़ा कंट्रोल करते है योन्य ने इन्पेपर के बारे में जौंग को बताए था इसी वझेस ही यह पड़ीता है तो अब यह कोरियान एंबस्य के बहुत वगरा है यह यून से मिलने के लिए आते है यह ओन पारी वज़ए से यह सब हो रहा है सब हुआ है तो अब यह जो Korean Embassy के बॉस वगरा है यह यूं से मिलने के लिए आती है यह कहते है तुम्हारे वज़े से यह सब हो रहा है तुम एक criminal हो और हम जैसे इमानदार officers को यह सब जहिलना पड़ रहा है तुम्हें क्या लगता है कि अगर तुम्हें यह पेपर मिल गए तो ज्यादा कुछ difference होगा ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला जो तुम्हारे होप है यह सब तुम छोड़ दो यूंग बहुत ही रोने लग जाती है यह जो को कॉल करती है और कह नहीं करनी है इसके बाद फिर जो अपने फ्रेंड के बास आता है वो इंटरनेट पर यह सब लीक कर देते है इसके बाद बहुत सारे लोग इन्हें सपोर्ट करने लग जाते है बहुत सारे शेर्स होते है बहुत कुछ हलचल मत जाती है इसके बाद सब पर प्रेशर आ जात जो documents थे जो Korean Embassy ने documents नहीं भेज़े थे अब France के पास आ चुकी होते है यून को एक अच्छा सा lawyer मिल जाता है इसकी hearing अब start हो जाती है इस hearing में यून को जो lawyer होता है ये सब को समझाता है कि इसको पता ही नहीं था कि इसके पास drug से इसकी गवाई हो जाने के बाद judge अब फैसला सुनाने वाला होता है जज यून से पूछता है कि क्या तुम्ही कुछ बोलना है यून खड़ी हो जाती है वो कहती है कि हा मैं गिल्टी हूँ थोड़े से पैसो के लिए मैंने एक काम किया था पर ये जो सब हो रहा है इसके सजा मेरी family भुगत रही है इससे घर जाना है ये वो judge को कहती है मेरी बेटी चार साल की थी पर अब वो छे साल की हो चुकी है अपनी मदर के भिना उसे जीना पड़ रहा है मुझे फ्लीज घर जाने तो ये अपील हो judge से करती है जस थोड़ी देर बाद फिर से वो आता है उसे एक साल की सजा देता है पर already you ने दो साल जेल में spend की है तो अब उसे सजा नहीं होने वाली वो directly अब घर जाने वाली होती है ये बहुत ही खुश हो जाती है ये फिर एरपोर्ट पर आती है जौंग उसे मिलता है अपने बेटी से वो मिलती है उसकी बेटी उसे identify नहीं कर पाती है इसका जो जहरा होता है ये वो भूल चुकी होती है ये डर रही होती है तो जौंग उसे कहता है कि मदर के पास जाओ यौंग की बेटी उसे पुछती है कि क्या तु मेरी ही मदर हो ये फिर उसे गले लगाती है इसके बाद फिर हमें इनका जो रूटीन था वो फिर से स्टार्ट हो चुका है ये हमें दिखता है यौंग अपने बेटी के बाल बना रही होती है जौंग थोड़ी देर बाद घर आता है इस सीजन में पहली बार आज स्टू किरने वाला होता है स्टू किरना स्टार्ट हो जाता है ये सब को भार बुलाता है एक कैमेरा वो लाता है एक फैमिली फोटो लेने वाले होते है तब जौंग को फिर से कॉल आता है कोरिन एंबसी से कॉल होता है उसे कहा जाता है कि गुड नूज है तुम्हारी वाइफ घर पर आने वाली है जॉंक को इस पर घुसा आता है पर वो इस पर जादा ध्यान नहीं देता कैमेरा उन करता है और फैमिली फोटो में आ जाता है पर एक स्मायल करते हुए एक बड़ी आसी हो फोटो निकालते है इनकी फैमिली अब फिर से बन चुकी है यही मूवी खतम हो जाती है इसके बात एन क्रेटिस में हमें पता चलता है कि इन दोनों को और एक बेटी हुई थी एक हैपी लाइफ यह सब जी रहे है हमारे लाइफ में हमारी situation कितनी में खराब हो पर फिर भी हमें give up नहीं करना है इतने भी बुरे दिन हमें आ जाए पर फिर भी हम इसे adjust कर सकते है इन बुरे दिनों से हम बाहर आ सकते है जो कुछ हमें चाहिए इसके लिए हमें कभी भी give इसे अच्छे से मैसेज के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको एफ वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिफिशन आइकोन भी दबा दीजे यानि कि आपको सब मूवीज मिलती रहे है हम वेसे मिलेंगे एक नई मूवी के साथ तब तक के लिए थाइंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखे